हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आज का ये जो वीडियो है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है उन लोगों के लिए जो Purana licence और नए वीज़े वाले हैं। तो दोस्तों अगर मान लेते हैं मिसाल के तौर पर कोई अपने पुराने ही लाइसेंस से नए वीज़े पर आने के बाद में गाड़ी चलाता है, ड्राइव करता है, तो इससे क्या कोई प्रॉब्लम होने वाला है उसको? यानी उसने अभी तक अपने उस पुराने लाइसेंस को नए Iqama पे ट्रांसफ़र नहीं कराया है। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को इसी के बारे में डिटेल में बताने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इस तरह के नए नए वीडियो आप लोगों के लिए लेकर के आते रहता हूं। तो चलिए चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम एक बहुत ही मामूली सा प्रॉब्लम जो है उसके बारे में हम बात करते हैं, उसके बाद में जो बड़ा प्रॉब्लम है उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले एक छोटा सा प्रॉब्लम मैं आप लोगों को बताऊं कि मान लीजिए मिसाल के तौर पर आप गाड़ी लेकर कहीं जा रहे हैं, गाड़ी लेकर कहीं जाते हुए रास्ते में कहीं चेक पॉइंट है, पुलिस वाले ने आपसे आपका Iqama मांगा और आपका लाइसेंस मांगा। जाहिर सी बात है आप Iqama देंगे। Iqama देने के बाद जब आप अपना लाइसेंस देंगे तो आपके नए Iqama पे, मतलब जो भी आप उस टाइम पर उसको Iqama दे रहे हैं, उस Iqama पे कफील का नाम कुछ और, Iqama नंबर कुछ और, और पुराना जो लाइसेंस आपका जो है, जो आपने उसको दिया है, उस लाइसेंस पे भी कफील का नाम कुछ और और Iqama नंबर कुछ और। तो एक बात बताएं आप लोग, क्या वहां पर प्रॉब्लम नहीं हो सकता है? चलिए ये एक छोटी सी प्रॉब्लम है। अब मेरा आप लोगों से एक सवाल है, आप लोग खुद ही इस चीज का जवाब दीजिए। मैं आप लोगों से ये बोलूंगा कि भाई अगर आप सऊदी अरबिया में गाड़ी चलाते हैं और गाड़ी आप बिना लाइसेंस के चलाते हैं, मतलब आप गाड़ी चला रहे हैं, आपके पास में लाइसेंस ही नहीं है, और अगर अल्लाह ना करे कल के दिन कहीं आपके साथ में कोई एक्सीडेंट हो जाए और उस एक्सीडेंट में ये देखा जाए कि आप गाड़ी तो चला रहे थे लेकिन आपके पास में लाइसेंस ही नहीं है, आप बताइए कितना बड़ा फाइन, कितना बड़ा जुर्माना आपके ऊपर लग सकता है। अब आप अगर ये बोलेंगे कि भाई हमारे पास में लाइसेंस तो है पहले का, तो मैं आप लोगों को ये बोलूंगा कि भाई जब तक आपका वो पुराना लाइसेंस आप नए Iqama पे ट्रांसफर नहीं करा लेंगे, update नहीं कराएंगे, तब तक आपके पास में लाइसेंस ना होने के बराबर है। क्यों ना होने के बराबर है वो भी आप लोग समझिए। देखिए, मैं आप लोगों को दोस्तों बहुत पॉइंट पॉइंट की बात मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूं, आप लोग समझिए सारी चीज़ों को। जाहिर सी बात है, अगर आपका एक्सीडेंट होता है, एक्सीडेंट होने के बाद में जब भी नजम वाला आता है, मतलब तमीन वाला या इंश्योरेंस वाला जो भी आप बोलते हैं, या शुरता वाला अगर आता है, आपसे आपका Iqama मांगता है और लाइसेंस मांगता है। Iqama आपसे लेता है, Iqama लेने के बाद में आपका Iqama नंबर वो सिस्टम में मारता है। सिस्टम से मतलब वो अपने उस मोबाइल फ़ोन में मारता है जो शायद उनको इंश्योरेंस कंपनी से दिया जाता है या जो इंश्योरेंस कंपनी से ऑलरेडी कनेक्ट होता है। वो उसमें जब आपका Iqama नंबर मारता है तो उसके सामने सारा डिटेल आपका आ जाता है कि क्या आपके नाम से लाइसेंस है या नहीं है, क्या आपकी इस गाड़ी का इंश्योरेंस बना हुआ है या नहीं बना हुआ है। तो एक बात बताएं मेरे भाई, जब वो आपका Iqama नंबर मारेगा सिस्टम में या अपने मोबाइल फ़ोन में, तो आप बताएं क्या उस टाइम पर आपके नाम से कोई लाइसेंस सिस्टम में शो करेगा उसके मोबाइल फ़ोन में? बिल्कुल नहीं शो करेगा। क्यों? क्योंकि आपके नए Iqama नंबर पर अभी तक कोई लाइसेंस है ही नहीं। मैं प्रूफ के तौर पर आप लोगों को एक बात बताऊं दोस्तों, अगर आप लोग इस चीज़ को चेक करना चाहते हैं कि क्या आपके नए Iqama नंबर पर अभी तक कोई लाइसेंस है या नहीं है, आप खुद अपना अबशिर ओपन करिए। आपका अबशिर जब आप ओपन करेंगे, कहीं पे भी ओपन कर लीजिए आप, चाहे तो आप गूगल क्रोम में ओपन कर लीजिए, चाहे तो आप अबशिर का जो ऐप है उसके अंदर ओपन कर लीजिए, कहीं पे भी आप ओपन कर लें। ओपन करने के बाद में याद रखिए पॉइंट की बात, आपको जो अबशिर ओपन करना है वो अभी का अबशिर ओपन करना है जो आपके अभी नए Iqama नंबर से बना हुआ है। जब आप अबशिर को ओपन करेंगे दोस्तों और वहां पर अगर आप लाइसेंस तलाश करने की कोशिश करेंगे तो आपके नाम से कोई लाइसेंस ही नहीं दिखेगा, कोई लाइसेंस नहीं शो करेगा। क्यों? क्योंकि आपका जो अबशिर है वो अभी नए Iqama नंबर से बना है और जो पुराना जो लाइसेंस था आपका वो पुराने Iqama नंबर से बना हुआ है। तो इसका मतलब है कि अभी तक आपके नाम पे कोई लाइसेंस ही नहीं है। अगर आपके नाम पे कोई लाइसेंस होता तो वो आपके इस अबशिर में भी शो करता। और अगर बिना पुराना लाइसेंस नए Iqama पे transfer कराए, नए Iqama पे update कराए, आपके अबशिर में शो करेगा, तो एक बात बताएं, लोग क्यों इतना परेशान हो रहे हैं, यहाँ वहाँ भाग रहे हैं, मुरूर पे जा रहे हैं, दल्ला पे जा रहे हैं, सिर्फ किस लिए? अपना पुराना लाइसेंस नए Iqama पे transfer कराने के लिए। क्यों ऐसा करेंगे अगर आपके अबशिर में आपका लाइसेंस शो करेगा तो? यही वजह है कि कई दफ़ा बहुत सारे लोग जब अपना पुराना लाइसेंस naye Iqama पे ट्रांसफ़र कराने के लिए मुरूर या दल्ला पे जाते हैं तो कई बार तो ऐसा होता है कि लोगों को वहाँ से रिटर्न आ जाना पड़ता है, शुरता वाला वहाँ से वापस कर देता है ये बोल करके कि भाई अभी आपका लाइसेंस सिस्टम में शो नहीं कर रहा है, बाद में आओ। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है, अगर वो लोग मेरा वीडियो देख रहे होंगे तो कितने ऐसे लोग हैं जो पाँच पाँच मरतबा, दस दस मरतबा जो है मुरूर या दल्ला पे गए हैं। कुछ लोगों का कई बार जाने के बाद में उनका Purana license सिस्टम में शो किया है और फिर naye Iqama पे ट्रांसफ़र हो गया है। कुछ लोगों का तो कितनी बार वो लोग महीनों महीनों तक जाते रहे हैं, फिर भी उनका Purana license naye Iqama पर ट्रांसफ़र नहीं हुआ है। वजह क्योंकि सिस्टम में शो ही नहीं कर रहा था उनका Purana license. तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि कभी अगर एक्सीडेंट हुआ आपका, वहां पर आपका Iqama नंबर मारा जाएगा, तो जाहिर सी बात है जब आपके नाम पे कोई लाइसेंस ही नहीं शो करेगा, सिस्टम में कहीं कोई लाइसेंस नहीं दिखाएगा, तो आपके साथ में कितना बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। एक तो आप बिना लाइसेंस के गाड़ी चला रहे थे, फिर उसके बाद में आपका एक्सीडेंट भी हुआ और आपके पास में लाइसेंस नहीं, तो आपके ऊपर कितना बड़ा फाइन लग सकता है। इसलिए आप लोग इस चीज़ को सीरियस लें। दूसरी बात दोस्तों, मैं आप लोगों को एक बात और यहाँ पर बताते चलूं। चलिए मान लेते हैं मिसाल के तौर पर आप फिर भी पुराने ही लाइसेंस से गाड़ी चला रहे हैं, आपका एक्सीडेंट भी नहीं हुआ है, कहीं चेकिंग भी नहीं हुआ है, कभी ना कभी तो आपका Purana license एक्सपायर होगा। जब आपका Purana license एक्सपायर होगा तो एक बात बताएं मुझे, आप उसको किस तरह से रिन्यू करेंगे? जाहिर सी बात है जब आप अपना वीज़ा चेंज नहीं किए हुए होते हैं तो किस तरह से आप अपना लाइसेंस रिन्यू करते हैं? उसका यही तरीका होता है, आप अपने अबशिर में जाते हैं, अबशिर से रिन्यू कर देते हैं और उसका पेमेंट आप पहले कर चुके होते हैं। लेकिन जब यहाँ पर आपका जो Purana license है वो एक्सपायर होगा और आपने पहले से अपने naye Iqama पे उसको ट्रांसफ़र नहीं किया था, तो आप उसको किस तरह से रिन्यू करेंगे? क्योंकि आपके अबशिर में तो कोई लाइसेंस शो नहीं कर रहा है कि आप वहां से जाकर अपना Purana license रिन्यू कर दें। तो इसका मतलब यही हुआ कि फिर घुमा फिरा कर आपको Purana license उस टाइम पर naye Iqama पे ट्रांसफ़र करना ही करना होगा। अगर आप ट्रांसफ़र नहीं कराना चाहते हैं, naye Iqama पे Purana license update नहीं कराना चाहते हैं, तो फिर उसके बाद में आपके सामने दूसरा ऑप्शन जो बचता है वो यही है कि आप नए सिरे से फिर से आप अपना लाइसेंस बनाएं और आपको नया लाइसेंस बनाना ही पड़ेगा। दोस्तों, कई बार ऐसा हुआ है, कई लोगों को मुरूर और दल्ला पे शुरता वाले ने बोला भी है, जब उनका लाइसेंस सिस्टम में शो नहीं किया तो उनको बोला भी गया कि आपको नया लाइसेंस बनाना पड़ेगा, जबकि ऐसा ज़रूरी नहीं है दोस्तों। आप लोग अगर ट्राई करते रहेंगे तो एक न एक दिन आपका जो Purana license है वो सिस्टम में शो करेगा और शो करते ही आपका जो लाइसेंस है वो naye Iqama पे ट्रांसफ़र हो जाएगा। लेकिन मेरे कहने का मतलब ये है कि सिस्टम में शो ना करने की वजह से कई दफ़ा कई लोगों को शुरता वाले ने बोला है कि आपको नया लाइसेंस बनाना पड़ेगा। अब उसने क्यों बोला है कि नया लाइसेंस बनाना पड़ेगा? क्यों? क्योंकि आपके नाम पे कोई लाइसेंस ही नहीं है। तो दोस्तों, लास्ट में मैं आप लोगों को यही बात बोलूंगा कि मेरी बात माने, अगर आप खुद जिम्मेदार हैं आपके पुराने लाइसेंस को नए Iqama पे ट्रांसफ़र कराने के लिए, तो आप इस चीज़ को सीरियस लीजिए और अपने पुराने लाइसेंस को नए Iqama पे ट्रांसफ़र कराइए। अगर आप नहीं, आपका कफ़ील जिम्मेदार है, तो आप अपने कफ़ील को बोलिए, उसको बोल करके आप अपना Purana licence naye Iqama पर ट्रांसफ़र कराएं। अगर Purana licence naye Iqama पे ट्रांसफ़र नहीं करा पा रहे हैं तो फिर याद रखें कि आप नया लाइसेंस बनाएं, क्योंकि दोस्तों जब तक आप नया लाइसेंस नहीं बनवाएंगे या Purana licence अपने नए Iqama पे ट्रांसफ़र नहीं कराएंगे तो ये मान लें कि आप बिना लाइसेंस के ही सऊदी में गाड़ी चला रहे हैं। और बिना लाइसेंस के सऊदी में गाड़ी चलाने से अगर आपके साथ में कोई हादसा होता है तो मैंने पहले ही बताया है और आप खुद समझदार हैं इस चीज़ के कि आपके ऊपर कितना बड़ा जुर्माना लग सकता है, आप कितनी बड़ी मुसीबत में पड़ सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा, अगर आप लोगों को मेरी बातें समझ में आई हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों, ताकि मैं जब भी अपना अगला वीडियो अपलोड करूं तो तुरंत आप लोगों तक पहुंच जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में।